दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम laplace transform का लेक्चर नंबर फोर लेकर आए हैं और उस लेक्चर नंबर फोर में आज हम देखने वाले हैं effect of multiplication by t. बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों हम इसे कवर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखो, ये आपको फॉर्म पता है Laplace of f of t which is equal to phi s, ये सभी को पता है। बट दोस्तों अभी अगर सपोज इसके आगे अगर टी रेस टू एन से अगर मल्टीप्लाई हो जा रहा है, टी रेस टू एन मतलब t raise to two, t raise to three, t raise to five, ऐसे अगर कोई भी टर्म मल्टीप्लाई हो रहा, हो जा रहा है तो दोस्तों समझ जाना कि ये effect of multiplication by t इस रूल से सॉल्व करना है। इस रूल के अकॉर्डिंग कैसे सम सॉल्व होगा, तो आपको माइनस वन लिखना है दोस्तों। यहाँ पे एन का जो भी वैल्यू है यहाँ पे आपको लिख देना है। अगर सपोज एन का वैल्यू फाइव है तो आप फाइव लिख दो, सिक्स है तो सिक्स लिख दो। एंड दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, डेरिवेटिव लेना है d by d s of, और यहाँ पे आपको एन एन लिखना है, मतलब कौन सा आपको डेरिवेटिव लेना है, कौन से ऑर्डर का। अगर सपोज यहाँ टू है तो आपको सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव लेना है, अगर सपोज यहाँ थ्री है तो आपको थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव लेना है, और दोस्तों किसका लेना है, फाइव एस का लेना है। तो दोस्तों देखो अब हम इसे वन बाय वन हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखो हमें दिया है फाइंड the Laplace transform. अगर आप एक क्वेश्चन अगर अच्छे से देखते हो तो आपको लगभग पहला ही क्वेश्चन समझ में आ गया, तो सभी क्वेश्चन ऐसे ही है। अब दोस्तों सबसे पहले मैं इसे एल के फॉर्म में लिखूंगा क्योंकि मुझे बोला है laplace transform इसका फाइंड आउट करने के लिए कॉस एच टू टी। अब दोस्तों अगर इस तरह का कोई भी क्वेश्चन है तो सबसे पहले मुझे ये पता है लैप्लास, यहाँ पे देखो कॉस एच एक्स, मुझे इसका फॉर्मूला पता है दोस्तों। इसका फॉर्मूला क्या आएगा, यहाँ पे e raise to x plus e raise to minus x upon two. तो जनरली मुझे इसके बारे में तो पता है, बट मुझे यहाँ पे क्या चाहिए दोस्तों, मुझे यहाँ पे कॉस एच टू टी चाहिए। तो कॉस एच टू टी का वैल्यू क्या होगा दोस्तों, e raise to two t plus e raise to minus two t upon two. तो ये भी मुझे समझ में आ गया। अब ये मुझे समझ में आ गया, अब मैं आगे क्या करूंगा दोस्तों, अब आगे मैं जब लिखूंगा तो देखो सबसे पहले मैं क्या करूंगा पता है, इतने का वैल्यू निकालूंगा। सबसे पहले मैं इतने का वैल्यू निकालूंगा दोस्तों। अब देखो यहाँ पे एल है, यहाँ पे दोस्तों क्या है e raise to minus t, और यहाँ पे दोस्तों कॉस एच टू टी है। पहले मैं इसका वैल्यू निकालूंगा, तो अगर, अगर सपोज मैं इसका वैल्यू निकाल रहा हूं, ये आपको निकालने भी आता है, इसका आंसर आपको पता है दोस्तों क्या है, ई टू टी, और यहाँ पे दोस्तों e raise to minus two t upon two. बहुत ही अच्छे से पहला क्वेश्चन ध्यान से देखोगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। अब देखो यहाँ पे फिर से मैं एल लिख रहा हूं। अब दोस्तों ये वन बाय टू बाहर आ जाएगा तो वन बाय टू बाहर ले ले रहा हूं क्योंकि मल्टीप्लीकेशन है। अब दोस्तों ये देखो ये दोनों टर्म को आप साथ में सॉल्व कर सकते हो। इसके पहले लेक्चर में ही मैंने बताया था e raise to minus t है और e raise to two t है। अगर आप दोनों को सॉल्व करोगे तो e raise to minus t plus two t, ऊपर का प्लस हो जाएगा तो e raise to finally answer क्या आएगा टी। तो अगर मैंने उसको मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे क्या e raise to t. Then दोस्तों इसे फिर आप इससे मल्टीप्लाई करो, माइनस माइनस क्या होगा दोस्तों, जैसे अगर देखना है तो देख लो, e raise to minus t को आप किससे मल्टीप्लाई कर रहे हो, e raise to minus two t से।
देखो ये वाला टर्म आप इससे मल्टीप्लाई कर रहे हो तो फाइनली दोस्तों ऊपर क्या हो जाएगा थ्री टी, क्योंकि हम ऊपर वाले टर्म को प्लस कर देंगे और प्लस ऑफ माइनस माइनस हो जाएगा, तो मतलब फाइनली आंसर क्या आएगा माइनस माइनस प्लस, और टी और टू टी कितना हो जाएगा थ्री टी। तो दोस्तों यहाँ पे बीच में प्लस है और हमें ऊपर का आंसर क्या मिला दोस्तों e raise to minus three t. अब दोस्तों आपको पता है इसका लैपलास फॉर्म वन बाय थ्री यहाँ पे लिख रहा हूँ। लैपलास का हमने इसके पहले फर्स्ट लेक्चर में हमने फॉर्मूले देखे हैं, तो लगभग अब फोर्थ लेक्चर चल रहा है तो आपको सभी फॉर्मूले तो पता होंगे। ई रेस टू टी, अगर मुझे इसका फॉर्मूला लिखना है तो आपको पता होगा Laplace of e raise to A t का फॉर्मूला दोस्तों सभी को पता है one upon s minus a. तो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा वन अपॉन एस माइनस, यहाँ पे दोस्तों कुछ नहीं है मतलब वन है तो एस माइनस वन आएगा। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं लिखूं तो वन अपॉन यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एस, देखो यहाँ पे माइनस थ्री है तो माइनस थ्री का अपोजिट क्या होगा प्लस थ्री। तो दोस्तों आपने यहाँ तक चीजें लिख दिया। अब यहाँ तक अब चीजों को लिखने के बाद एक्चुअली ये किसका आंसर आया दोस्तों Laplace of e raise to minus t cos two t. पर अपने को क्या फाइंड आउट करना है दोस्तों, देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ L of e raise to minus t cos of h two t, और फाइनली यहाँ पे क्या है वन बाय टू, और यहाँ पे क्या है दोस्तों one s minus one plus one s plus three. But दोस्तों अपने को क्या फाइंड आउट करना है, अपने को ये नहीं फाइंड आउट करना, अपने साथ टी भी है। अगर आपको वो फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे एल, यहाँ पे t e raise to minus t cos h two t. अब दोस्तों आपको पता है कि जैसे ही टी मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना होगा। ये देखो टी जैसे ही मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा, तो आगे क्या आएगा माइनस वन, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ये देखो ये वन बाय टू ऐसे ही है। अब मैं अगर जब मैं इसे सॉल्व करूंगा वन बाय टू तो वैसे ही रहेगा, उसका तो कुछ टेंशन नहीं है। अब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस वन, अब minus one raise to n, अब यहाँ पे दोस्तों एन मतलब यहाँ पे कुछ नहीं है तो मतलब वन है तो रेस टू वन आएगा। और दोस्तों d by d s of n, n मतलब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे वन है तो यहाँ वन वन आएगा, और वन वन आप लिखते नहीं है। अगर सपोज यहाँ टू होता तो आप सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव लिखते हैं। और फाइव एस मतलब ये आपका फाइव एस का आंसर है, तो फाइव एस का आंसर है, चाहिए तो आप ये वन बाय टू अभी यहीं अंदर ही रखो। देखो ये माइनस वन रखा आपने, यहाँ पे एन, एन मतलब हमारा कितना है दोस्तों वन, यही आपको सीखना है d by d s of five s, और अपने फाइव एस का आंसर ये है। फाइव एस का आंसर जो भी है दोस्तों मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ one by two one by s minus one plus one by s plus three.
अब दोस्तों यहाँ पे बस मुझे ये सॉल्व करना है और मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा। बहुत अच्छे से ध्यान से देखो, इसके पहले का बस देखो ये नया स्टेप है, यहां से बस नया स्टेप है, इसके पहले की चीजें तो आपको खुद से आती है, पहले मैंने सिखाया है। यही इस लेसन का बहुत बहुत अच्छी इस लेसन की यही खासियत है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे माइनस वन रेस टू, अगर कभी भी अगर माइनस वन रेस टू अगर ऑड नंबर आता है तो उसका आंसर माइनस में आता है, इवन नंबर आता है तो प्लस में आएगा। तो minus one raise to one है, कैल्सी में भी देख सकते हो, तो इसका आंसर माइनस वन है। अब दोस्तों यहाँ पे d by d s of, कभी भी अगर मैं डेरिवेटिव निकालता हूं तो ये जो कांस्टेंट है मैं बाहर ले लूंगा, तो ये क्या आ जाएगा बाहर वन बाय टू। अब दोस्तों मैं अंदर क्या बचा वन, और यहाँ पे क्या बचा वन एस प्लस थ्री। अब दोस्तों एक डेरिवेटिव इस लेसन के लिए याद कर लो, d by d x of one upon x which is equal to minus one upon x square, please. तो वैसे ही दोस्तों d by d s of one upon, suppose इसे आप वन अपॉन एक्स समझो, तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो minus one, one by two. अब देखो मैं यहाँ पे डेरिवेटिव अप्लाई कर रहा हूं दोस्तों, one upon x, one upon x का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, minus one upon x square. मतलब ये जो हमें देखो जैसे मैंने यहाँ एक्स था उसका स्क्वायर हो गया, तो वैसे ये पूरा का पूरा एक्स है तो उसका क्या हो जाएगा दोस्तों स्क्वायर। और हमें क्या करना होता है, अगर सपोज यहाँ पे x के प्लेस पे x आया तो वैसे यहाँ पे ds है, यहाँ पे ds है तो यहाँ पे दोस्तों s बस होना चाहिए था, पर s माइनस वन है, मतलब ये बैड फंक्शन हो गया, मतलब s माइनस वन का फिर से आप डेरिवेटिव लोगे और s माइनस वन का अगर आप डेरिवेटिव लोगे तो दोस्तों वन ही आएगा। जैसे x, अगर यहाँ पे x रहता तो x माइनस वन होता तो x का डेरिवेटिव वन और वन का डेरिवेटिव जीरो, तो वैसे s का डेरिवेटिव क्या आएगा वन और वन का जीरो, तो वन कुछ मतलब नहीं है रख के। सेम यहाँ पे भी दोस्तों ये माइनस वन हो जाएगा और s प्लस थ्री का यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों स्क्वायर, और फिर से अगर मैं s का फर्दर डेरिवेटिव लूँ क्योंकि बैड फंक्शन है तो वो फिर से वन ही आएगा। तो फाइनली दोस्तों ये माइनस वन बाय टू और minus one upon s minus one का whole square plus minus minus one upon s plus three का होल स्क्वायर। बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, नेक्स्ट क्वेश्चन भी दोस्तों हमारे सामने दिखाई दे रहा है। अब इस क्वेश्चन को हमें फटाफट सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ पे Laplace of t sine cube t हमें फाइंड आउट करना है। अब मुझे यहाँ पे टी आगे दिखाई दिया तो इससे मुझे ये समझ में आ गई Effect of Multiplication, इससे हमें इसे सॉल्व करना है इस रूल के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे क्या करूंगा दोस्तों, सबसे पहले मैं Laplace of sine cube t को मैं फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा और Laplace of sine cube t का फॉर्मूला तो अब लगभग मुझे याद हो गया होगा वन बाय फोर, और शायद अब आपको बहुत इजी लैपलास लगने लगा होगा। अगर आपने मेरा अच्छे से लेक्चर देखा होगा तो बहुत अच्छा लगेगा और जरूर आप बाद में कमेंट भी करोगे। अब दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, three sine t minus sine three t, sine three t. अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हम क्या करते हैं दोस्तों, वन बाय फोर बाहर ले ले रहे हैं और Laplace of three sine t minus sine three t. अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, वन बाय फोर, और अगर आपको इसका लैपलास निकालना तो थ्री ऐसे ही रहेगा दोस्तों, और साइन टी अगर मुझे इसे इसका अगर मुझे लैपलास सॉल्व करना है तो ऊपर क्या आएगा वन, मतलब ए, फॉर्मूला आपको पता होगा साइन ए टी का लैपलास अगर हमें निकालना है तो दोस्तों ऊपर क्या आएगा ए, और यहाँ पे S square plus A square. तो दोस्तों यहाँ पे एस मतलब यहाँ पे एस स्क्वायर आया और प्लस ए स्क्वायर मतलब दोस्तों वन का स्क्वायर, एंड दोस्तों माइनस है। यहाँ पे अगर आप सॉल्व करोगे तो देखो ए कितना है three, then S square plus three का स्क्वायर कितना होगा दोस्तों नाइन। तो फाइनली यहाँ तक तो हम पहुँच गए, और अगर मैं चाहूँ तो थ्री बाहर ले लूँ, थ्री बाय फोर, तो अंदर क्या बचा one upon S square plus one, और यहाँ पे थ्री तो बाहर चले गए, one upon S square plus nine. I think मुझे लग रहा है कि यहाँ तक का पार्ट तो आपको आता है, इसलिए मैंने ये जानबूझ के इस तरह से लिखा हूं कि अगर अगर सपोज आगे अपना आंसर रॉन्ग हो गया तो यहाँ तक का भी हमें मार्क्स मिलेगा। अब ये होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, टी से मल्टीप्लाई करना है। एक्चुअली अपने को ये नहीं चाहिए, अपने को क्या चाहिए, अपना क्वेश्चन क्या है दोस्तों, आगे टी है। तो मैं क्या कर रहा हूं, Laplace of t into sine cube t मुझे अगर फाइंड आउट करना है तो अब यहाँ पे जैसे ही मैं टी मल्टीप्लाई करूँगा तो दोस्तों यहाँ पे इफेक्ट ऑफ मल्टीप्लीकेशन रूल आ जाएगा। इफेक्ट ऑफ मल्टीप्लीकेशन रूल क्या बोलता है दोस्तों, माइनस वन रेज टू, यहाँ पे देखो इसके ऊपर भी कुछ नहीं है तो वन है तो वन लिखेंगे, and d by d s of जो भी है दोस्तों, d by d s of जो भी ये जो फंक्शन आया क्यू एस आता है, तो क्यू एस हमारा क्या है three by four one upon s square plus one minus one upon s square plus nine. बहुत अच्छे से ध्यान दो, और मैं चाहता हूं कि आप बहुत ही जल्दी जल्दी सिलेबस को कवर कर लो। आप देख सकते हो टाइमिंग नौ बजे रात को क्लास से आने के बाद मैं लेक्चर्स को रिकॉर्ड कर रहा हूं, पर मैं चाहता हूं कि मेरा भी एम है कि मैं जल्दी जल्दी आपको लेक्चर्स प्रोवाइड कर दूं। यहाँ पे माइनस वन है दोस्तों। अब अगर आप इसे आगे सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो ये three by four constant term है, देन इसके बाद d by d s of हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे s square plus one minus one upon s square plus nine, ये अपने को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। अब दोस्तों ये देखो यहाँ पे माइनस वन से अगर मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना हो जाएगा, माइनस थ्री बाय फोर। और दोस्तों अगर मैं इस पार्ट का डेरिवेटिव निकालूं, बहुत अच्छे से निकालना है आपको, मैंने इसके पहले वाले सम में भी बताया कि यहाँ पे डेरिवेटिव कौन सा लगेगा, वन अपॉन एक्स वाला। वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या आता है दोस्तों, minus one upon x square, तो मतलब यहाँ पे क्या आएगा माइनस वन अपॉन जो भी नीचे टर्म दिया है दोस्तों स्क्वायर फॉर्म में चले जाएगा। ये देखो जो भी टर्म है वो कौन से फॉर्म में गया, स्क्वायर फॉर्म में।
बट दोस्तों इसके अंदर जो भी टर्म है, इसके अंदर जो भी टर्म है वो क्या हो गया, bad function. Bad function actually rule wise यहाँ पे ds था तो अंदर बस s होना चाहिए था, बट अंदर क्या है एस स्क्वायर प्लस वन, तो फिर से उसका डेरिवेटिव, और उसका डेरिवेटिव अगर हम लेंगे तो एस स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना आएगा दोस्तों, टू एस, और दोस्तों वन का डेरिवेटिव तो जीरो होने वाला है, तो बस ऊपर टू एस आएगा। एंड देन इसके बाद यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो, जो भी दिया है उसका आप स्क्वायर ले लो और ऊपर आपको माइनस वन लेना है, एंड ये एस स्क्वायर का कितना आएगा दोस्तों, टू एस। अब यहाँ पे ये होने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अब ये होने के बाद दोस्तों यहाँ पे माइनस थ्री बाय फोर, अब यहाँ पे माइनस टू एस और एस स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और माइनस माइनस दोस्तों प्लस, और यहाँ पे भी क्या है टू एस है और एस स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर, और यहाँ पे ये। अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो दोस्तों यहां से मैं टू एस बाहर ले सकता हूं, तो ये माइनस थ्री है इंटू यहाँ पे टू एस आ गया और ये फोर है, और अंदर दोस्तों minus one upon S square plus one का स्क्वायर, और यहां पे दोस्तों यहां से भी टू एस बाहर आ गया तो एस स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर, ये वाला टर्म बचा। अब थोड़ा सा ध्यान रखना सिंप्लीफिकेशन, बहुत सारे लोग आंसर्स को यहां ही तक रख देंगे, पर मैं चाहता हूं कि आप सिंप्लीफाई करो आंसर को। अब दोस्तों देखो टू वन जा टू टू जा, तो फाइनली आंसर ऊपर minus three S upon two, और अगर चाहते हो अगर आप माइनस साइन अंदर मल्टीप्लाई कर दे रहे हो, सपोज ये माइनस साइन मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दे रहा हूं, तो यहाँ पे क्या होगा थ्री एस बाय टू, और ये माइनस जैसे ही अंदर आएगा तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा प्लस, और दोस्तों यहाँ पे ये देखो ये माइनस यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पे एस स्क्वायर प्लस नाइन का होल स्क्वायर। अब आपको क्या करना है, और यहां तक भी आप आंसर रख सकते हो, पर अगर आप इसके आगे अगर आप सिंप्लीफाई कर सकते हो तो अच्छी बात है। अब देखो सिंप्लीफाई करते टाइम एक चीज हमेशा याद रखना कि नीचे वाला टर्म जो है उसको एक्सपांड करने की जरूरत नीचे नहीं है। तो देखो ये वाला टर्म जो है आपको पता है कि मल्टीप्लिकेशन क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे होता है दोस्तों, ये देखो थ्री बाय टू है प्लस सिक्स बाय नाइन है, हम इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हैं और नीचे वाला मल्टीप्लाई करते हैं। तो नीचे वाला जब मल्टीप्लाई करोगे तो नीचे वाला सेम रखो, ये वाला इसको एक्सपांड मत करो, इसको ऐसे ही रखो। बट जब आप यहां से इसको वन से मल्टीप्लाई कर रहे हो, देखो ये वन से मल्टीप्लाई हो रहा है और दोस्तों ये पूरा का पूरा टर्म भी मल्टीप्लाई हो रहा है वन से, तो ऊपर वाले टर्म को एक्सपांड कर दो, नीचे को एक्सपांड करके कुछ मतलब नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो थ्री एस बाय टू, अब ऊपर का मैं एक्सपांड कर रहा हूं तो ए स्क्वायर, मतलब यहाँ पे जो भी टर्म दिया है दोस्तों उसका स्क्वायर लेना है, तो ये ऑलरेडी स्क्वायर फॉर्म में पहले से ही है, और अगर मैं इसका स्क्वायर लूंगा, स्टेप बाय स्टेप जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, सभी को समझ में आना चाहिए। Plus two A B, two ए ए मतलब क्या है दोस्तों एस स्क्वायर और बी मतलब क्या है दोस्तों नाइन प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों बी का स्क्वायर मतलब नाइन का स्क्वायर कितना आएगा दोस्तों, नाइन का स्क्वायर यहाँ पे कितना आएगा एटी वन। देन दोस्तों माइनस, अब देखो ये वाला जो भी पार्ट है माइनस है तो ब्रैकेट में लेना होगा। देखो ये भी क्या हो जाएगा एस स्क्वायर का square plus two A B, two A और बी क्या है वन और प्लस वन का स्क्वायर वन। अब फाइनली अगर मैं इसे लिखूं एस स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और एस स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर, अब मैं इसे अगर सॉल्व करने की कोशिश करूं, देखो सम तो बहुत बड़ा हो चुका है बट कर सकते हैं सॉल्व। देखो थ्री एस बाय टू, ये देखो ये एस रेस टू फोर हो जाएगा प्लस यहाँ पे एटीन एस स्क्वायर हो जाएगा प्लस एटी वन माइनस यहाँ पे भी एस रेस टू फोर, देखो ये साइन अंदर चेंज होगा, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे टू एस स्क्वायर, और दोस्तों यहाँ पे भी साइन चेंज हो जाएगा प्लस का माइनस और यहाँ पे वन। तो फाइनली ये ऊपर वाला पार्ट है और नीचे का पार्ट, ये मैं एक्सपांशन किसी किसी सम में कर रहा हूँ, कहीं कहीं पे मैं एक्सपांशन मैं आपको दे रहा हूँ, तो इस एक्सपांशन से आपको बहुत कुछ सीखना चाहिए किस तरह से मैं एक्सपांड कर रहा हूँ चीजों को। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो S raise to four, S raise to four cancel हो गया। और दोस्तों अगर आप और ध्यान से देखोगे तो देखो यहाँ से इसमें से इसको अगर आप माइनस करोगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि eighteen S square minus two S square, देखो यहाँ पे थ्री एस लिख रहा हूँ अपॉन टू, तो दोस्तों यहाँ पे एटीन में से अगर टू एस स्क्वायर गया तो आई थिंक सिक्सटीन एस स्क्वायर, और दोस्तों यहाँ पे देखो एटी वन में से अगर वन गया तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे प्लस एटी आंसर आएगा। अब दोस्तों नीचे वाला जो भी पार्ट है उसे आप उसी तरह से रखो, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अब अगर आप इसे ध्यान से अच्छे से देखते हो और इसी टाइप के एग्जांपल्स दोस्तों पूछे जाते हैं, अगर देखो इनका मार्क्स अगर ज्यादा है तो आपको कोशिश करना है एंड तक पहुँचने के लिए, अदरवाइज आपके हाफ मार्क्स वन मार्क्स कम हो सकते हैं क्योंकि फाइनल आंसर भी चाहिए। अब यहाँ पे अगर आपको 16 का टेबल पता होगा तो 16 कॉमन आएगा और 16 के टेबल में 85 आता है दोस्तों। और यहाँ पे हाँ, अब यहाँ पे दोस्तों ये देखो ये एस स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर है और यहाँ पे एस स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर है। अब मैं देखो यहाँ पे ये दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ये एट हो जाएगा। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे आ, देखूँगा तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर एस और यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों एस स्क्वायर प्लस फाइव और ये फाइव है, ये फाइव और नीचे जो है दोस्तों एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और एस स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर। एक बार मैं अपने क्वेश्चन को चेक कर ले रहा हूँ कि हो सकता है कि मैंने घाई घाई में सब चीजें सिस्टमेटिक लिखी है कि नहीं लिखी है दोस्तों। देखो यहाँ पे।
जस्ट मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे मैंने एक्सपांशन भी लिया और यहाँ पे भी मैंने एक्सपांशन लिया और आ, दोस्तों आ, फिर नीचे वाला टर्म सेम था। देन यहाँ पे x raise to four two s, हाँ परफेक्ट है। देन मुझे यहाँ पे सिक्सटीन मिला, मैंने कॉमन लिया, यस। तो आप अपने आंसर को यहाँ तक भी रख सकते हैं और चाहिए तो आप एस को अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हो, वो डिपेंड करता है कि आपके ऊपर आप कैसे आंसर्स को रखते हैं। चलो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब आपको इस यहाँ तक भी अगर आपने सॉल्व कर लिया तो इस टॉपिक में आपको बहुत महारत हासिल हो चुका है दोस्तों, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन इफेक्ट को भी आपको सॉल्व करने आ रहा है। तो ओवरऑल इसलिए स्टार्टिंग के लेक्चर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं दोस्तों। अब देखो यहाँ पे अगर हम इस इस क्वेश्चन को अगर हम सॉल्व करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम Laplace of e e raise to three t sine four t का आंसर निकालेंगे दोस्तों। पहले मैं कोशिश करूंगा इसका आंसर निकालने के लिए और उसके भी पहले मैं कोशिश करूंगा साइन फोर टी का आंसर निकालने के लिए। तो पहले मैं क्या करूंगा, Laplace of sine four t step by step जाऊंगा जैसे मैं पहले सॉल्व करता था। अब लैपलास ऑफ साइन फोर टी का अगर मैं आंसर निकालने जाऊं तो मेरे पास फॉर्मूले हैं दोस्तों, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग मैं डायरेक्ट निकाल सकता हूं। डायरेक्ट मतलब यहाँ पे ए आएगा और यहाँ पे दोस्तों एस स्क्वायर आएगा और यहाँ पे फोर का स्क्वायर कितना होगा, सिक्सटीन। अब फाइनली अगर मुझे यहाँ पे Laplace of e raise to three t और लैपलास यहाँ पे लिख रहा हूं और यहाँ पे दोस्तों साइन फोर टी है। अगर यहाँ पे दोस्तों अगर एच का फंक्शन होता तो मैं क्या करता, उसको कन्वर्ट कर देता फॉर्मूले में और आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेता। बट अगर इस तरह का अगर क्वेश्चन है तो मुझे क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे बाय फर्स्ट शिफ्टिंग थियरम हमें दोस्तों ये थियरम अप्लाई करना है और इस थियरम को जैसे ही मैं अप्लाई करूंगा तो यहाँ पे चेंजेस क्या आ जाएगा दोस्तों, ये फोर एस ही रहेगा, यहाँ पे एस का क्या हो जाएगा, एस माइनस, हाँ यहाँ पे देखना है आपको फर्स्ट शिफ्टिंग थियरम आप देखे होंगे, यहाँ पे जैसे ई रेस टू समथिंग आया तो फर्स्ट शिफ्टिंग थियरम से ये सॉल्व होगा। तो यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे दोस्तों प्लस थ्री का यहाँ पे माइनस थ्री स्क्वायर और दोस्तों यहाँ पे सिक्सटीन है। अब हमें क्या करना है, इसी को एक्सपांड करके थोड़ा सिंप्लीफाई कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर एस का स्क्वायर लेंगे तो s square plus minus two a b, two a b मतलब दोस्तों ए कितना है एस और बी कितना है थ्री और प्लस थ्री का स्क्वायर मतलब दोस्तों बी स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर नाइन और दोस्तों प्लस सिक्सटीन है। और फाइनली अगर मैं इसे और अच्छे से लिखूं तो ये फोर है, ये एस स्क्वायर है और यहाँ पे दोस्तों माइनस सिक्स एस और प्लस दोस्तों यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। तो फाइनली यहाँ पे मैंने इसका आंसर तो दोस्तों निकाल लिया। अब मुझे क्या करना है, जैसी देखो यहां तक के स्टेप्स आपको पहले से ही आते हैं।
आपने ये स्टेप अप्लाई किया ये, बट मुझे आंसर में टी चाहिए, मुझे ये भी आंसर नहीं चाहिए। तो दोस्तों ये टी आगे मल्टीप्लाई हो रहा है, e raise to three T है, यहाँ पे साइन फोर टी है। आपने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ लिख दिया और प्लीज कोशिश करो स्टेप बाय स्टेप लिखने के लिए, चाहते तो आप डायरेक्ट ये भी लिख सकते हो, पर स्टेप बाय स्टेप जाओ। अब देखो टी जैसे ही आगे मल्टीप्लाई होगा, इसका आंसर मुझे पता है कि इसका आंसर ये है। अब मुझे पता है कि इसका आंसर ये है, तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, फॉर्मूला अप्लाई करना है। फॉर्मूला मतलब माइनस वन रेस टू, अब यहाँ पे कुछ नहीं तो वन है, and d by d s of दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा फाइव एस। फाइव एस का अपने पास वैल्यू है दोस्तों, जो भी वैल्यूज है फोर अपॉन यहाँ पे क्या होगा S square minus six S plus twenty five. अब दोस्तों अगर मुझे इसे सॉल्व करना है तो मैं कैसे सॉल्व करूंगा, प्लीज यहाँ पे अच्छे से ध्यान दो। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा minus one raise to one मतलब माइनस वन ही होगा। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं डेरिवेटिव लेने जाऊं तो आपको पता है कि फोर हम बाहर ले लेते हैं, देन हमें डेरिवेटिव लेना है, तो वन अपॉन समथिंग अगर मुझे डेरिवेटिव लेना है तो आपको फॉर्मूला पता है माइनस वन अपॉन जो भी नीचे दिया होगा, जो भी दिया होगा दोस्तों उसका आपको क्या लेना है, स्क्वायर लेना है, और उसका आपको क्या करना है, फिर से डेरिवेटिव लेना है, क्योंकि ये क्या है दोस्तों बैड फंक्शन है। Minus one upon x square मैंने लिखा, बट एक्स की जगह पे यहाँ पे एस है तो यहाँ पे एस बस होना चाहिए था, पर कुछ एस स्क्वायर माइनस समथिंग कुछ भी आया, तो इस एस स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों टू एस। जैसे एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होता है तो वैसे एस स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एस होगा। देन दोस्तों यहाँ पे सिक्स एस का डेरिवेटिव माइनस सिक्स आएगा, माइनस सिक्स एक्स का माइनस सिक्स, क्योंकि एक्स का वन तो वैसे एस का भी वन, और दोस्तों यहाँ ट्वेंटी फाइव का जीरो हो जाएगा। तो फाइनली अगर मैं इसे लिखने की कोशिश करूं तो देखो दोस्तों ये माइनस माइनस प्लस हो गया और बाहर फोर है। देन दोनों में से अगर मैं कॉमन निकालूं तो टू बाहर आ जाएगा दोस्तों, तो अंदर यहाँ पे क्या बचेगा एस माइनस ये टू के टेबल में कितने टाइम में आता है दोस्तों, थ्री टाइम में। और अगर मैं नीचे सॉल्व करने की कोशिश करूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा S square six S plus twenty five का स्क्वायर। अब यहाँ पे अगर आप लिखोगे तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा एट, और यहाँ पे एस माइनस थ्री, और यहाँ पे दोस्तों S square minus six x plus twenty five का स्क्वायर, और फाइनली ये अपना फाइनल आंसर। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पे देखो आपको दिखाई दे रहा है, हाँ यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान में रखना है कि वन प्लस साइन टी जो है दोस्तों इसका डायरेक्ट फॉर्मूला, बहुत सारे जगह पे आप वन की जगह पे sine square plus cos square t लिख के देन उसको कन्वर्ट करोगे, पर मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट दे रहा हूँ। ये डायरेक्ट फॉर्मूला लिखने पे भी आपको मार्क्स मिलेगा दोस्तों। ये डायरेक्ट आपको फॉर्मूला, बस ऊपर आपको एक बार ये फॉर्मूला लिख देना चाहिए। ये इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, under root of one plus sine t का डायरेक्ट फॉर्मूला है, कॉस और साइन। और यहाँ पे जो भी एंगल्स होते हैं दोस्तों, यहाँ पे उस एंगल का क्या होगा, हाफ। तो यहाँ पे अगर टी है तो वहां पे टी बाय टू है, अगर एग्जाम में हो सकता है वहां टू टी आया तो आपको टी लिख देना है। तो इसलिए ये वाली चीजों को आपको अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लेना है। अब दोस्तों ये देखो यहाँ पे लैपलास है, मैं क्या करूंगा सबसे पहले, हाँ सॉरी यहाँ पे टी भी है, क्वेश्चन को एक बार हमें चेक करना होगा, क्वेश्चन में टी है शायद, हाँ क्वेश्चन में टी है दोस्तों। अब यहाँ पे मैं पहले क्या करूंगा, under root of one plus sine t का वैल्यू निकालूंगा। अगर मैं इसका वैल्यू दोस्तों सॉल्व करने जा रहा हूं तो मतलब लैपलास ऑफ, देखो ये वाला जो है टर्म इसको इक्वल है, तो मैं ये अंडर रूट की जगह पे ये पूरा लिख सकता हूं, मतलब मैं वहां पे लिख सकता हूं cos t by two plus sine t by two. अब दोस्तों अगर मैं इसका लैपलास निकालने जा रहा हूं तो आपको लैपलास भी सॉल्व करने आता है। लैपलास ऑफ कॉस ए टी का आपको फॉर्मूला पता है। कॉस जब भी रहेगा तो ऊपर क्या आएगा, एस, क्योंकि कॉस के लास्ट में एस आता है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एस स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ए मतलब वन बाय टू का स्क्वायर। आप बोलोगे सर वन बाय टू कैसे आया? दोस्तों ये टी है, टी के आगे कुछ नहीं है तो वन है, और नीचे क्या दिखाई दे रहा है आपको टू दिखाई दे रहा है, तो ऊपर कुछ नहीं है तो वन, इसलिए हमने वन बाय टू लिया। एंड दोस्तों बीच में क्या है, यहाँ पे प्लस है, and sine t by two, तो हम क्या लिखते हैं उस पर ए लेते हैं। ए मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, ए का वैल्यू कितना है वन बाय टू, और यहाँ पे सेम एस स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा वन बाय टू का स्क्वायर। अब दोस्तों अगर मैं मुझे इसे सॉल्व करना है तो मैं किस तरह से सॉल्व करूंगा, ये एस ऐसे ही रहेगा, ये एस स्क्वायर भी ऐसे ही रहेगा, ये वन बाय फोर हो जाएगा, देन यहाँ पे भी ये वन बाय टू ऐसे ही रहेगा, ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये भी वन बाय फोर हो जाएगा। अब मेरा बस सिंप्लीफिकेशन का पार्ट है दोस्तों। अब देखो मैं इसे सिंप्लीफाई कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखो ये एस है, यहाँ पे ये एस स्क्वायर प्लस वन, मतलब ये फोर इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा फोर, जस्ट मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया। यहाँ पे दोस्तों ये वन बाय टू ऐसे ही रख रहा हूँ, ये four x square plus one और नीचे भी क्या आया दोस्तों फोर। अब मैं अगर इसे और आगे सॉल्व करने की कोशिश करूं तो दोस्तों ये देखो ये फोर ऊपर आ जाएगा तो ये क्या आ जाएगा फोर एस, और नीचे क्या आएगा four s square plus one, और यहाँ पे दोस्तों ये देखो ये वन बाय टू है और ये फोर ऊपर आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा four x square plus one. अब अगर मैं इसे और आगे जाता हूं सॉल्व करने तो ये फोर एस हो जाता है four x square plus one plus, अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे दोस्तों क्या है वन और यहाँ पे क्या आएगा टू, तो ऊपर यहाँ पे टू आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों four x square plus one. अब दोस्तों यहाँ पे हमने ये सब चीजों को सॉल्व किया। फर्स्ट टाइम हमें ऐसा मिला कि हमारा जो डिनोमिनेटर है दोस्तों वो सेम हो गया। तो सेम अगर कभी भी डिनोमिनेटर होता है तो उसे अपन वन टाइम लिखते हैं, कभी भी मैथ्स का रूल है। और ऊपर वाले टर्म को अपन क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। अब ऊपर वाले टर्म को जैसे ही हम प्लस करेंगे तो आप अगर देखोगे तो दोनों में से दोस्तों टू बाहर आ रहा है, टू कॉमन आ रहा है, तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं इसे टू, और यहाँ पे क्या लिखूंगा टू के टेबल में फोर कितने टाइम में आता है टू एस, और टू बाहर आ गया तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन, और यहाँ पे क्या है दोस्तों four x square plus one. ये जो मुझे आंसर मिला वो किसका मिला दोस्तों, Laplace of under root of one plus sine t का। ये मुझे इसका आंसर मिला। आप चाहिए तो देखना है तो देख लो। देखो मैं इसी को सॉल्व कर रहा था, Laplace of under root of sine t. तो स्टार्टिंग का पार्ट तो पूरा सेम था, और मुझे क्या निकालना है दोस्तों, Laplace of t into something ये निकालना है, मतलब इसमें मुझे अब टी को मल्टीप्लाई करना है, और टी जैसे ही मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, Effect of Multiplication रूल। और यहाँ पे जरूर हमें कुछ नया सीखने मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे देखो दोस्तों टी मल्टीप्लाई किया, देखो ये टी मल्टीप्लाई हुआ और यहाँ पे क्या है under root of one plus sine t.
अब दोस्तों यहाँ पे जैसे ही टी मल्टीप्लाई होगा Effect of Multiplication आएगा और Effect of Multiplication आपको पता है माइनस वन, और यहाँ पे टी के ऊपर कुछ नहीं तो वन है। And d by d s of दोस्तों जो भी क्यू एस का वैल्यू है, मतलब इसका जो भी लैप्लास का आंसर आया वो यहाँ पे आपको लिखना है टू, यहाँ पे क्या आएगा टू एस प्लस वन, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों four x square plus one. अब यहाँ पे ये होने के बाद आप क्या करोगे दोस्तों, ये देखो माइनस वन ऐसे ही है, ये टू कांस्टेंट है बाहर ले लो इंटू टू, और अब आप क्या करो जो बचा हुआ टर्म है उसका डेरिवेटिव निकालना है। अब यहाँ पे आपको फिर से इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास पे आना होगा, पर आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, सभी चीजों को मैं बताऊंगा। जब भी आप इस तरह से अगर किसी भी डेरिवेटिव को सॉल्व करते हो तो यहाँ पे माइनस टू, अब देखो यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से हम डेरिवेटिव को सॉल्व करेंगे। जब भी इस तरह का डेरिवेटिव, जब भी अगर समझो एस का टर्म ऊपर आया तो आपको यहाँ पे अभी तक कैसा हो रहा था, एस का टर्म बस नीचे आ रहा था, ऊपर कुछ नंबर आते थे और एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो हम क्या करते थे वन अपॉन एक्स वाला फॉर्मूला अप्लाई करते थे, minus one upon x square. First time ऐसा हुआ है कि अपने क्वेश्चन में एस ऊपर आया है, और ऐसा होगा भी, आपके साथ भी होगा कि जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो कभी कभार ऐसा होगा कि एस ऊपर आएगा। तो आपको दोस्तों यहाँ पे डेरिवेटिव का u by v rule apply करना है। कौन सा रूल अप्लाई करना है, u by v rule. Derivative का u by v rule क्या बोलता है, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। आपको बाइक चलाना है, सबसे पहले आपको बाइक कौन सा, कौन चलाएगा बाइक को, वी बाइक को चलाएगा। पीछे वाले सीट पे जो बैठेगा दोस्तों उसका डेरिवेटिव सॉल्व होगा, मतलब ये पीछे वाले सीट पे बैठा है, फिर दोस्तों माइनस होगा, आप बाइक दूसरा कोई लेगा, जो आप पीछे वाले सीट पे बैठा तो वो बाइक चलाएगा, मतलब you bike चलाएगा, और पीछे वाले सीट पे बैठने का काम कौन करेगा दोस्तों, वी, और नीचे क्या आएगा दोस्तों, वी का स्क्वायर। तो ये होता है हमारा u by v rule. कब हम अप्लाई करते हैं, जब अगर ऊपर भी कोई, देखो ये विथ रिस्पेक्ट टू एस है, ऊपर भी एस का फंक्शन है, नीचे भी, तो ये हमारा यू हो गया और ये हमारा वी। बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले v लिख रहा हूं मैं। अब यहाँ पे डेरिवेटिव ऑफ u, देखो यहाँ पे दिख रहा है ना डेरिवेटिव ऑफ u, मतलब इसका derivative two s plus one, two का टू एस का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, टू आएगा, क्योंकि एस का डेरिवेटिव वन होता है और प्लस वन का तो जीरो हो जाएगा। तो फाइनली मैं यहाँ पे इतना ही रखता हूं, बीच में माइनस है। फिर दोस्तों क्या हो जाएगा, u, u हमारा जो भी है मैं लिख दे रहा हूं टू एस प्लस वन, और दोस्तों इसके बाद हमें क्या लिखना है, डेरिवेटिव ऑफ v। अगर मैं नीचे वाले टर्म का डेरिवेटिव लेता हूं तो दोस्तों एस, एस स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना होगा दोस्तों, four s square plus one का, तो अगर फोर का तो फोर ही रहेगा, एस स्क्वायर का टू एस होगा और जीरो, तो फाइनली इसका डेरिवेटिव कितना है, एट एस। तो यहाँ पे दोस्तों कितना आएगा, एट एस, और नीचे जो भी है, जो v होगा उसका क्या होगा, स्क्वायर। तो फाइनली दोस्तों अब बस मुझे सिंप्लीफाई करना है तो मेरा आंसर आ जाएगा। देखो सिंप्लीफाई मैं लगातार आपको दो तीन सम में बता रहा हूं, तो यहाँ पे आप जैसे ही सिंप्लीफाई करोगे तो आपको बहुत इजी ये, ये जो चैप्टर हो जाएगा बहुत इजी आपका हो जाएगा। अब देखो ये टू से अंदर मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा, एट एस स्क्वायर, यहाँ पे टू, यहाँ पे जैसे ये पूरा का पूरा टर्म अंदर मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा sixteen s into s s square और ये प्लस माइनस माइनस और यहाँ पे भी एट एस आ जाएगा और four x square plus one का स्क्वायर। अब ये देखो माइनस टू है। अब यहाँ पे अगर मैं देखूं तो देखो ये एस स्क्वायर और एस स्क्वायर दोनों का कैलकुलेशन होगा, माइनस प्लस माइनस मतलब सिक्सटीन में से एट गए तो माइनस एट एस स्क्वायर, क्योंकि माइनस इसलिए आया क्योंकि ग्रेटर नंबर का साइन है, देन माइनस एस और प्लस टू। अब यहाँ पे क्या आया four x square plus one का स्क्वायर। अब मैं अगर आगे इसे सॉल्व करने की कोशिश करूं तो मेरा आंसर क्या आएगा दोस्तों, ध्यान से अच्छे से आपको समझना है। ये माइनस टू ऐसे ही रख रहा हूं। अब मैं ये पूरे में से क्या कॉमन ले सकता हूं दोस्तों, पूरे में से अगर मैं चाहूं तो टू कॉमन ले सकता हूं, तो एक और टू बाहर आ गया। और दोस्तों अंदर क्या बचा, अंदर अगर आप देखोगे तो माइनस टू के टेबल में एट कितने टाइम में आता है फोर, ये भी कितने टाइम में आता है फोर, और ये कितने टाइम में आएगा वन, और नीचे क्या है four x square plus one का होल स्क्वायर। अब दोस्तों जैसे ही ये फोर हो गया और ये माइनस साइन अब अंदर मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, ये देखो ये माइनस यहाँ पे भी आ जाएगा तो फोर एस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों माइनस वन, और यहाँ पे four x square plus one का होल स्क्वायर, और फाइनली ये आंसर अपना कवर हो गया। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन भी अपना सॉल्व हो गया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, और मैं चाहता हूं कि ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करने के लिए दे रहा हूं, एक ही क्वेश्चन दे रहा हूं। देखो स्टार्टिंग का पार्ट मैं आपको सॉल्व करके दे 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 रहा हूं। लैपलास ऑफ, देखो यहाँ पे ये टी ऐसे ही रखो, और दोस्तों ये यहाँ पे स्क्वायर फॉर्म में, तो आप क्या करो सबसे पहले दोनों को स्क्वायर दे दो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर टी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों ई ई टी का स्क्वायर मतलब ई टू टी हो जाएगा, तो यहाँ पे ये हो गया। और फाइनली अगर मुझे इसे लिखना है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ टी और e raise to minus two t, और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों साइन स्क्वायर टी। इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को कन्वर्ट किया। अब इसके बाद इसे और भी यहाँ पे मैंने आपको एक फॉर्मूला दिया है साइन स्क्वायर एक्स का, या तो साइन स्क्वायर टी के टर्म में ही लिख दे रहा हूं। जो इसका फॉर्मूला क्या आएगा दोस्तों one minus cos two t upon यहाँ पे टू। तो आप ये वाले फॉर्मूले का जो मैंने आपको लेक्चर नंबर फर्स्ट में दिया है, तो आप यहाँ पे देखो ये एल है, आप यहाँ पे टी है और यहाँ पे e raise to minus two t है। अब दोस्तों यहाँ पे आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो, और इस फॉर्मूले का यूज करने के बाद आप पहले ये वाला पार्ट फाइंड आउट कर लो। मेरे हिसाब से पहले आप ये वाले पार्ट का लैपलास फाइंड आउट कर लो, देन फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से ये पूरे पार्ट का लैपलास फाइंड आउट कर लो, एंड देन इसके बाद आप क्या करो, टी मतलब वहां पे आपको क्या करना है, नॉर्मल सा डेरिवेटिव लेना है और उसके अकॉर्डिंग उस क्वेश्चन को क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है। अब जितना भी हमने मल्टीप्लीकेशन में पार्ट सॉल्व किया, मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब जल्दी ही अगर आप बहुत अच्छा नीचे कमेंट करोगे तो हम डिवीजन वाले रूल को भी अपलोड कर देंगे। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।